Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की सोशल साइंस एजुकेटर। आज के इस सेशन में लेके आई हूँ क्लास 9th की सामाजिक विज्ञान में भूगोल के चैप्टर नंबर 4 जलवायु यानी कि climate के most important question answer. Most important question answer को कराने से पहले इस चैप्टर को मैं कई सारे पार्ट्स में करा चुकी हूँ। उसके बाद इसके NCERT solutions, multiple choice question, यहाँ तक की बातें हमने कर ली हैं। आज बारी है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि Magnet Brains प्रोवाइड करवाता है क्लास 6 से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज, वो भी एकदम free of cost high quality education के साथ। जी हाँ, cbse बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराने के साथ साथ MP board, UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कंप्लीट कराया जाता है और उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो किया जाता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। ऑलराइट, अगर आपको ई बुक्स री नोट्स की भी जरूरत है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये session most important question answer. तो सबसे पहले हम इसका फॉर्मेट समझ लेते हैं कि किस फॉर्मेट में हमें क्वेश्चन को करना है। हम करेंगे सबसे पहले अति लघुत्तरीय प्रश्न और कुल मिला के 10 अति लघुत्तरीय प्रश्न होंगे और उसके बाद होंगे लघुत्तरीय प्रश्न, 5 लघुत्तरीय प्रश्न करेंगे और आगे 5 दीर्घोत्तरीय प्रश्न करेंगे। तो इस तरीके से टोटल हम 20 क्वेश्चन आज के सेशन में करने वाले हैं। चलिए तो शुरू किया जाए। उसके पहले आप देख लें कि आपने लाइक शेयर किया है कि नहीं किया है। नहीं किया है तो फटाफट से कर दें। शुरू करते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्नों के साथ, जिसमें पहला प्रश्न है जलवायु किसे कहते हैं। क्या बात कही गई है, जलवायु किसे कहते हैं। तो चलिए जान लेते हैं जलवायु के बारे में। देखें, एक विशाल क्षेत्र में लंबे समय तक की समय अवधि 30 वर्ष से अधिक तक जो मौसम की अवस्था वहां पर पाई जाती है उसे क्या कहा जाता है, जलवायु कहा जाता है। कोई एक क्षेत्र है, अब जैसे भारत की हम बात कर रहे हैं तो भारत को कई सारे भौगोलिक क्षेत्रों में बांटा गया है, जैसे कि उत्तर का पर्वतीय प्रदेश है, उसके बाद क्या है, उत्तर का मैदानी भाग है, फिर बाजू में मरुस्थलीय भाग है, ठीक है, फिर ये नॉर्थ ईस्ट वाले अपने स्टेट है जहां पर पानी बहुत ज्यादा गिरता है। उसके बाद हम बात करें तो प्रायद्वीपीय भारत है, ठीक है, यानी कि दक्षिण का पठार है, उसमें तटीय मैदान भी है, यानी कि पर्वत, पठार, मैदान, मरुस्थल सब कुछ है भारत में।
ठीक है, तो अलग-अलग क्षेत्रों की अलग-अलग जलवायु पाई जाती है। कैसे पाई जाती है? क्योंकि उन अलग-अलग क्षेत्रों में लंबे समय तक जैसा मौसम बना रहता है, ठीक है, उस हिसाब से उस क्षेत्र की जलवायु निर्धारित करी जाती है। जैसे कि किसी क्षेत्र में हमेशा लंबे समय तक बर्फ ही गिरती रहती हो, किसी क्षेत्र में एक सी जलवायु रहती हो, ना ज्यादा ठंड होती हो ना ज्यादा गर्मी होती हो, किसी क्षेत्र में हमेशा गर्म मौसम ही रहता हो, किसी क्षेत्र में हमेशा ठंडा मौसम रहता हो। तो ये कैसे निर्धारित हुआ? क्योंकि उस क्षेत्र में, उस विशाल क्षेत्र में लंबे समय तक ऐसा मौसम बना रहा, जिससे वहां कहा गया, जिससे उस क्षेत्र की जलवायु को, यानी कि शीत जलवायु है या गर्म जलवायु है या मानसूनी जलवायु है, इस तरीके से विभाजित किया गया। ऑल राइट, क्लियर हो गई बात। चलते हैं अब आगे। क्वेश्चन नंबर टू है, मानसून किसे कहते हैं? क्या सवाल है, मानसून किसे कहते हैं? तो देखें, मानसून का अर्थ एक वर्ष के दौरान वायु की दिशा में ऋतु के अनुसार परिवर्तन। जी हाँ, एक वर्ष के दौरान वायु की दिशा में ऋतु के अनुसार परिवर्तन। अब हमने भारत में तीन ऋतुएं पढ़ी हैं, पढ़ी हैं कि नहीं पढ़ी हैं? भाई शीत ऋतु पढ़ी है हमने, ठीक, उसके बाद हमने ग्रीष्म ऋतु पढ़ी है, फिर पढ़ी है हमने वर्षा ऋतु। तो वर्षा ऋतु का जो मौसम है वो कौन सा मौसम कहा जाता है? मानसून का मौसम कहा जाता है। ठीक है, अब मानसून की शुरुआत कैसे होती है? तो जब वायु की दिशा में ऋतु के अनुसार परिवर्तन होता है, ठीक है, तो क्या होता है, मानसूनी हवाएं चलती हैं। जैसे हम भारत की बात करें तो भारत में मानसून कैसे शुरू होता है? भारत में मानसून जून, जून माह के प्रथम सप्ताह से, पहले सप्ताह से, कहाँ से? दक्षिण पश्चिम दिशा से, दक्षिण पश्चिम दिशा से, प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिण पश्चिम दिशा से। ये क्या है भाई? ये है प्रायद्वीपीय भारत है, ठीक है, ये हो गई इसकी दक्षिण पश्चिम दिशा हो गई। और यहाँ से एक जून को मानसून प्रवेश करना प्रारंभ करता है और जुलाई तक भारत के बाकी के भागों तक फैल जाता है। ऑलराइट, और भारतीय मानसून को दो शाखाओं में बांटा गया है। पहली शाखा है अरब सागर शाखा और दूसरी शाखा है, दूसरी कौन सी शाखा है? बंगाल की खाड़ी शाखा। ऑलराइट, क्लियर हो गई बात? बंगाल की खाड़ी शाखा, क्लियर हो गई ये बात। चलें अब आगे। भारत में मानसून से संबंधित जो बेसिक बातें जानने को थी वो सारी हमने जान ली। चलिए चलते हैं अब आगे। हाँ जी, एक बात और रह गई है कि भारत में मानसून का समय कब से कब तक का रहता है? तो जून के प्रारंभ से लेकर मध्य सितंबर तक। कब से कब तक? जून के प्रारंभ से मध्य सितंबर तक भारत में मानसून का समय रहता है। ऑलराइट, ये होती है हमारी वर्षा ऋतु।
क्लियर है यहां तक की बात? दो सवाल क्लियर। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। तीसरा सवाल है, भारत के कौन से स्थान में विश्व की अधिकतम वर्षा होती है? बताइए बताइए बताइए, भारत के कौन से स्थान में विश्व की अधिकतम वर्षा होती है? सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे आसान सवाल है ये, तो बता दो भाई साहब, जल्दी से बता दो, भारत के कौन से स्थान में विश्व की अधिकतम बारिश हुआ करती है? जल्दी तेजी से कमेंट करना है, बहुत छोटे छोटे आंसर हैं, है ना, छोटे छोटे आंसर तो आप जल्दी टाइप कर सकते हैं, तो जल्दी से बता दें। तो भारत के मासिमराम में, कहां पर? भारत के मासिमराम में विश्व की अधिकतम वर्षा होती है। ऑलराइट, चलिए अब देखें कोरियोलिस बल क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर, जब ये चैप्टर मैंने पढ़ाया था, पूरा कंसेप्ट मैंने आपको बताया था कोरियोलिस बल का या कोरियोलिस फोर्स का, जिसे फेरल का लॉ भी कहते हैं, फेरल का नियम भी कहते हैं। तो बता दो भाई क्या होता है, किसके फलस्वरूप ये उत्पन्न होता है? सबसे पहली बात तो ये आती है कि कोरियोलिस बल कैसे उत्पन्न होता है, ऐसा क्या होता है जिससे कोरियोलिस बल शुरू होता है, उत्पन्न होता है। तो देखें किसके कारण, पृथ्वी के घूर्णन के कारण। ठीक है, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती रहती है, तो पृथ्वी के घूर्णन के कारण यह कोरियोलिस बल उत्पन्न होता है। ठीक है, ये एक आभासी बल है, ठीक है, जिसका हमें आभास होता है, वो बल दिखाई नहीं देता। ठीक है, तो पृथ्वी कोरियोलिस बल क्या है? पृथ्वी के घूर्णन के कारण उत्पन्न आभासी बल को कोरियोलिस बल कहा जाता है। ठीक है, अब इस नियम के अनुसार क्या बात होती है या कोरियोलिस बल के अनुसार क्या बात होती है, इसे भाई पहली बात तो यह है कि इसे फेरेल का नियम भी कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? फेरेल का नियम भी इसे कहा जाता है। एक बात तो ये हो गई। ऑलराइट, तो इस नियम के अनुसार धरातल पर मुख्य रूप से चलने वाली सभी हवाएं, क्या बात कही गई है? धरातल पर मुख्य रूप से चलने वाली सभी हवाएं पृथ्वी की गति के कारण उत्तरी गोलार्ध में दाहिनी ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर मुड़ जाती हैं। क्या बात कही गई है? ये रही हमारी पृथ्वी। ऑलराइट, ठीक है, ये रहा भाई पृथ्वी का अक्ष। ठीक है, दो दो ध्रुव भी बना लें अपन। ऊपर की तरफ रहेगा आपका उत्तरी ध्रुव, ठीक, ऊपर की तरफ रहेगा उत्तरी ध्रुव और नीचे की नीचे की तरफ रहेगा दक्षिणी ध्रुव।
क्लियर है? तो पृथ्वी के घूर्णन के कारण उत्पन्न आभासी बल को कोरियोलिस बल कहा जाता है और इस नियम के अनुसार धरातल पर मुख्य रूप से चलने वाली सभी हवाएं पृथ्वी की गति के कारण उत्तरी गोलार्ध में दाहिनी ओर, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध में किस तरफ मुड़ जाएंगी? दाहिनी ओर मुड़ जाएंगी, ठीक है, इस तरीके से मुड़ जाएंगी। और दक्षिणी गोलार्ध में कहां मुड़ जाएंगी? दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर मुड़ जाएंगी। हाँ जी, तो कुछ इस तरफ से उत्तरी गोलार्ध में अपने दाहिनी ओर और दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर मुड़ जाती है। ऑलराइट, कोरियोलिस बल क्लियर हो गया। और सबसे पहली बात तो इसमें ये याद रखनी है कि ये बल पृथ्वी के घूर्णन के कारण, पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण उत्पन्न होता है, क्योंकि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती रहती है। क्लियर हो गई बात? चलिए अब है क्वेश्चन नंबर फाइव, जेट धाराओं से संबंधित है। पूछा गया है कि जेट धाराएं कितने डिग्री अक्षांशों के बीच स्थित होती हैं? जल्दी से बताओ भाई, कोई बता सकता है? सबसे पहले तो ये बताओ कि जेट धाराएं कहाँ चलती हैं? पृथ्वी के वायुमंडल में, वायुमंडल का वो कौन सा स्तर है, वो कौन सा मंडल है जहां पर जेट धाराएं चला करती हैं? जल्दी से कमेंट करके बता दें आप सभी, क्या लगता है आपको जेट धाराएं कहाँ चला करती हैं? सबसे पहले ये बताना है कमेंट करके, फिर इस सवाल का उत्तर भी बताना है कि जेट धाराएं कितने डिग्री अक्षांशों के बीच स्थित होती हैं। तो जेट धाराएं जो है 27 से 30 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के बीच स्थित होती हैं। और कहाँ होती हैं भाई, कहाँ होती हैं? क्षोभ मंडल में चला करती हैं। किस मंडल में? क्षोभ मंडल में चला करती हैं। ऑलराइट, क्लियर। चलिए अब है जेट धाराएं है क्या? जेट धाराएं क्षोभ मंडल में चलती हैं, ठीक है, 27 से 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच चलती हैं, ये भी ठीक है। अब जेट धाराएं हैं क्या वास्तव में, इसको भी जान लेते हैं। तो देखें, जेट धाराएं ये एक सक्रिय पट्टी में स्थित क्षोभ मंडल में अत्यधिक ऊंचाई वाली पश्चिमी हवाएं हैं। सबसे पहले तो ये याद रखना है कि ये पश्चिमी हवाएं हैं। कहाँ चलती हैं? क्षोभ मंडल में चलती हैं, अत्यधिक ऊंचाई में, सक्रिय पट्टी में, क्योंकि क्षोभ मंडल की ऊंचाई धरातल से कितनी है? क्षोभ मंडल की हम ऊंचाई की बात करें तो क्षोभ मंडल की ऊंचाई जो है आपके वायुमंडल में कितनी है, कोई बता सकता है? जल्दी से कमेंट करके बताएं कितनी है। 18 किलोमीटर तक, ठीक, क्लियर हो गई ये बात। फिर उसके बाद आता है समताप मंडल, आता है कि नहीं आता है? पढ़ा होगा आपने, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल और आयन मंडल। क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल और आयन मंडल। ऑलराइट, क्लियर। तो ये सक्रिय पट्टी में स्थित क्षोभ मंडल में अत्यधिक ऊंचाई की पश्चिमी हवाएं हैं।
और हाँ जी, आयन मंडल के बाहर का जो क्षेत्र होता है वो बहिर्मंडल का होता है। ठीक, फिर है क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत के द्वीप समूहों में कब वर्षा होती है? बताओ। सबसे पहले तो ये बताओ भारत के कितने द्वीप समूह हैं, सबसे पहली बात तो ये आती है। फिर उसके बाद बात आती है कि भारत के द्वीप समूहों में कब वर्षा होती है। अब जैसे बारिश के बारे में अपन ने बहुत जाना, भारतीय मानसून के बारे में बहुत जाना कि भारत में मानसून जो है कब प्रवेश करता है। भारत में मानसून जो है जून जून के प्रारंभ में प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिणी पश्चिमी सिरे से प्रवेश करता है और जुलाई तक लगभग जो एक जुलाई तक पूरे भारत में फैल जाता है। ठीक है, लेकिन जो भारत के द्वीप समूह हैं उनमें वर्षा कब होती है, ये सवाल उत्पन्न होता है। ठीक है, तो हम सभी जानते हैं कि भारत के दो द्वीप समूह हैं, एक तो है आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह और एक है आपका लक्षद्वीप समूह। ठीक है, <clears throat> तो देखें यह आमतौर पर मई के अंत या जून के पहले सप्ताह तक आता है। मानसून की बात करें तो मानसून कब आता है? जून के पहले सप्ताह या मई के अंत तक आता है। ठीक है, और केरल में प्रवेश करने से पहले मानसूनी हवाएं 10 दिनों लगभग 20 मई के लिए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से गुजरा करती हैं। क्लियर हो गई ये बात? ये रहा आपका क्या, प्रायद्वीपीय भारत, ठीक है, नीचे का भारत, ठीक है, यहाँ पर स्थिति है केरल की, ठीक, यहाँ पर स्थिति है आपकी लक्षद्वीप की, ठीक है, भारत का एक द्वीप समूह, दूसरा द्वीप समूह यहाँ है आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह। यहाँ पर कौन सा द्वीप समूह है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। ऑलराइट, क्लियर हो गई बात। तो यह आमतौर पर मई के अंत या जून के पहले सप्ताह तक आता है। जैसा कि हमने जाना था कि जब भारतीय मानसून प्रवेश करता है कहां से? प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिण पश्चिमी सिरे से। कहां से? दक्षिण पश्चिमी सिरे से एक जून के आसपास जो है, यानी मई के अंत तक या जून के पहले सप्ताह में प्रवेश करता है। तो भाई लक्षद्वीप पर तो यहीं पर आ गया, क्योंकि केरल के पास ही है, यहीं से प्रवेश कर रहा है, तो मानसूनी हवाएं यहाँ से तो रहेंगी ही, यहाँ तो गुजरेंगी ही। फिर केरल में प्रवेश करने से पहले जब यहाँ प्रवेश नहीं करता है, यानी कि एक जून या आखिरी मई के पहले, कितने पहले? दस दिनों के पहले, दस दिनों के पहले लगभग 20 मई, कब? लगभग 20 मई के लिए जो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से गुजरती हैं क्या? मानसूनी हवाएं। क्लियर हो गई बात? एक बार फिर से बताऊं क्या? देखो पूछा क्या गया था, भारत के द्वीप समूह में वर्षा कब होती है? तो भारत के दो द्वीप समूह है, लक्षद्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। लक्षद्वीप की हम स्थिति की बात करें तो भाई पश्चिम में स्थित है और अंडमान निकोबार द्वीप समूह की बात करें तो पूर्व में स्थित है।
अब जो मानसून है भारत में कहां से प्रवेश कर रहा है? दक्षिण पश्चिम दिशा से प्रवेश कर रहा है। ये है दक्षिण, ये है पश्चिम, और इनके बीच का क्षेत्र ये रहा दक्षिण पश्चिम, ठीक है, यानी कि केरल से प्रवेश कर रहा है। केरल के बाजू से ही क्या है, लक्षद्वीप समूह है, तो वहां पर तो बारिश उसी समय होगी। अब बचा क्या, दूसरा द्वीप समूह अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह से ये मानसूनी हवाएं कब गुजरती हैं? तो जब यहां प्रवेश करती हैं उसके 10 दिन पहले 20 मई, 20 मई को के आसपास अंडमान निकोबार द्वीप समूह से ये मानसूनी पवनें या मानसूनी हवाएं गुजरा करती हैं। ऑलराइट, क्लियर। चलिए चलते हैं अब आगे। क्वेश्चन नंबर 8 है, एल नीनो किसे कहते हैं? बता दो भाई जल्दी से। एल नीनो, एल नीनो है क्या? सबसे पहले तो ये बात है कि एल नीनो है क्या, ये जो शब्द है वो क्या है, <coughs> जल्दी बताएं, जानते हैं कोई? देखें तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये एक जलधारा है। एल नीनो के बारे में हम सबसे पहले बात करें तो एल नीनो एक महासागरीय जलधारा है। किस प्रकार की जलधारा है? महासागरीय जलधारा है, ठीक। एक बात, अब जलधाराएं दो प्रकार की होती हैं, एक ठंडी जलधारा होती है, एक गर्म जलधारा होती है। तो अल नीनो किस प्रकार की जलधारा है? अल नीनो गर्म जलधारा है, ठीक। कैसी जलधारा है? गर्म जलधारा है। अब बात आती है कि ये कहाँ है, किस महासागर में है? तो प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर में चलने वाली गर्म जलधारा है, पेरू के तट पर। कहां पर? पेरू के तट पर। ऑलराइट, तो अब सुनना, ठंडी पेरू जलधारा के स्थान पर, ठंडी पेरू जलधारा नहीं है, है तो गर्म जलधारा, लेकिन किसके स्थान पर चलती है? ठंडी पेरू जलधारा के स्थान पर स्थायी तौर पर गर्म जलधारा के विकास को क्या कहते हैं? अल नीनो कहते हैं, ठीक है, क्लियर। क्वेश्चन नंबर 9 है, भारत में मानसून का आगमन कब होता है? क्या पूछा गया आपसे, भारत में मानसून का आगमन कब होता है? बहुत ही आसान सवाल है, जल्दी से आंसर दे दें आप सभी। क्या लगता है आपको? सभी को पता है ना आंसर, बारिश कब आती है, किस मौसम में आती है, ठीक है। देखा जाए तो भारत में मानसून का आगमन जून के आरंभ से लेकर, कब से कब तक? मानसून का आगमन जून के आरंभ से लेकर मध्य सितंबर के बीच में होता है, ठीक है, सभी को पता है। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। <coughs> क्वेश्चन नंबर 10 है, पश्चिमी विक्षोभ क्या है? बताओ भाई जल्दी से, क्या है पश्चिमी विक्षोभ, क्या बनती है इसकी डेफिनेशन? तेजी से कमेंट करके बताना है आप सभी को। देखा जाए पश्चिमी विक्षोभ, तो ये पश्चिमी और पूर्वी जेट धाराओं द्वारा लगाए गए विक्षोभ हैं। जेट धारा तो अपन ने <coughs> पढ़ लिया था।
जेट धाराएं कहाँ चला करती हैं? क्षोभ मंडल में चला करती हैं। तो ये पश्चिमी और पूर्वी जेट धाराओं द्वारा लगाए गए विक्षोभ हैं, ये देश के उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में अपना प्रभाव डालते हैं। कहाँ? उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में। ये रही आपकी उत्तर दिशा, ये रही पश्चिम दिशा, और उत्तर पश्चिम कहाँ आएगा? उत्तर पश्चिम यहाँ पर आ जाएगा। ऑलराइट, क्लियर। तो ये पश्चिमी और पूर्वी जेट धाराओं द्वारा लगाए गए विक्षोभ हैं और ये कहाँ आते हैं? ये देश के उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में, यहाँ पर और यहाँ पर अपना प्रभाव डालते हैं। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर 11 है और यहां से शुरुआत हो जाती है लघुत्तरीय प्रश्नों की। ठीक है, रेडी है सभी? तो लघुत्तरीय प्रश्नों के उत्तर थोड़े से बड़े लिखने हैं, बहुत ज्यादा बड़े नहीं लिखने हैं। अपन को चार से पांच लाइन में ये आंसर कंप्लीट करना होता है। ऑलराइट, अति लघुत्तरीय प्रश्न जो हमने अभी करे हैं वो हमने आ, कितनी लाइन में लिखे? एक या मैक्सिमम दो लाइन में कंप्लीट करे हैं। अब बारी आती है किसकी? लघुत्तरीय प्रश्नों की। और लघुत्तरीय प्रश्नों में ग्यारहवां प्रश्न है, आज की सीरीज का ग्यारहवां प्रश्न है और लघुत्तरीय प्रश्न का पहला प्रश्न है, मानसून की किन्हीं तीन विशेषताओं का उल्लेख करो। तो बता दो, बहुत ही आसान बात है, एकदम लॉजिकल क्वेश्चन पूछा है, एकदम प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपसे पूछा है, कोई भी स्टूडेंट आसानी से बता सकता है मानसून की तीन विशेषताएं, जैसे कि मानसून कब आता है, ठीक है, पहली विशेषता तो यही बन जाती है। तो देखो, मानसून की किन्हीं तीन विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहली है, पहली क्या है कि मानसून भारत में दक्षिण पश्चिम दिशा से, कहां से प्रवेश करता है? दक्षिण पश्चिम दिशा से जून के प्रारंभ में प्रवेश करता है। एक विशेषता हो गई, ठीक है, क्लियर हो रही है बात। ये बन गया अपना प्रायद्वीपीय भारत। ऑलराइट, अब ये है अपनी पश्चिम दिशा, हम सभी को पता है, ये है हमारी दक्षिण दिशा। ऑलराइट, और ये रही अपनी कौन सी दिशा? दक्षिण पश्चिम दिशा। तो मानसून कहां से प्रवेश करता है? दक्षिण पश्चिम दिशा से प्रवेश करता है। और कब प्रवेश करता है? एक जून को भारत में प्रवेश करता है। प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिणी पश्चिमी छोर से एक जून को भारत में मानसून प्रवेश करता है। ऑलराइट, फिर दूसरी बात, ये क्षेत्र में प्रचलित विभिन्न वायुमंडलीय स्थितियों से प्रभावित होते हैं। ऑलराइट, ठीक है, जिस क्षेत्र में जिस तरीके की वायुमंडलीय स्थितियां रही उससे ये मानसून प्रभावित होता है। दो विशेषताएं हो गई। तीसरी विशेषता हम लिख देंगे कि मानसून की अवधि कितनी होती है। ठीक है, मानसून की अवधि कितनी होती है? तो 100 से 120 दिनों तक की होती है, क्योंकि मानसून कब से कब तक रहता है? जून से लेकर जून से लेकर मध्य सितंबर तक रहता है।
ऑलराइट, क्लियर, तीन विशेषताएं हो गई। चलिए, और हाँ एक और बात है, ये एक जून को तो प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिण पश्चिमी छोर से भारत में प्रवेश करता है और जुलाई तक, लगभग एक जुलाई तक पूरे भारत में फैल जाता है। ऑलराइट, चलिए, और एक और विशेषता आप लिख सकते हैं, अभी रुको, एक और विशेषता लिख सकते हैं कि मानसून की, भारतीय मानसून की दो शाखाएं हैं। एक कौन सी है? एक है आपकी अरब सागर शाखा, अरब सागर शाखा, और एक है आपकी बंगाल की खाड़ी शाखा। ऑलराइट, क्लियर। चलिए अब है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अक्टूबर हीट क्या है? बताओ भाई जल्दी से, अक्टूबर हीट क्या है? देखा जाए लघुत्तरीय प्रश्न है, ठीक है। अब अपन ने जब इस चैप्टर को पढ़ा था उसमें टॉपिक पढ़ा था कि बारिश के महीना, बारिश के महीने जब खत्म होते हैं, जैसे मध्य सितंबर तक या सितंबर के आखिर तक हल्की फुल्की बारिश होती रहती है, लेकिन ठंड शुरू होने से पहले और बारिश खत्म होने के बाद जो अक्टूबर का महीना होता है उसमें थोड़ी गर्मी होती है, उमस होती है, ठीक है। तो वही बात हमसे पूछी गई है, हीट यानी कि क्या होता है? गर्मी। तो अक्टूबर हीट क्या है? देखें, तो अक्टूबर नवंबर के महीने बरसात के मौसम से शुष्क सर्दियों की स्थिति में संक्रमण की अवधि बनाते हैं, ठीक है। बारिश खत्म हो रही है, ठीक है, सितंबर में बारिश खत्म हो चुकी है, सितंबर तक बारिश हो रही है और फिर बारिश जो है खत्म हो चुकी है, ठीक, एकदम नील है, बारिश नहीं हो रही है अब, ठीक है। और ये रहे अक्टूबर नवंबर, ठंड शुरू होने का महीना अब अपन देखते हैं, तो ठंड जो है मध्य नवंबर से शुरू हो जाती है। कब से शुरू हो जाती है? मध्य नवंबर, ठीक, मध्य नवंबर में ठंड शुरू हो जाती है। तो यहां पर, यहां पर हम मध्य सितंबर की बात करें, ये अपना सितंबर हो गया, ठीक है, और ये जो है, ये जो है आपका मध्य सितंबर हो गया, ठीक। सितंबर में बारिश हो रही है, मध्य सितंबर में बारिश रुक चुकी है, मध्य नवंबर, मध्य नवंबर में ठंड है, ये सितंबर में बारिश अभी हो रही है, यहां पर बारिश नहीं हो रही है मध्य सितंबर में, मध्य नवंबर से ठंड प्रारंभ होगी। तो यहां पर जो हमें दो महीने मिलते हैं, एक तो अक्टूबर और एक आधा नवंबर, अक्टूबर और आधा नवंबर, ये जो महीने हमें मिलते हैं वो क्या होते हैं कि मौसम बारिश से ठंड में परिवर्तित हो रहा है, तो उसके बीच का जो समय है उसके बीच का मौसम कैसा रहेगा, थोड़ा सा गर्म रहेगा। ठीक है, बारिश से सीधी ठंड आ रही है तो अक्टूबर नवंबर के महीने बरसात के मौसम से शुष्क सर्दियों की स्थिति में संक्रमण की स्थिति पैदा करते हैं, एक संक्रमण की अवधि बनाते हैं। ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो ये महीने हमें थोड़े से गर्म प्रतीत होते हैं। इन महीनों में उमस होती है और जिसे क्वार की उमस के नाम से भी जानते हैं। हमने जाना था किस नाम से जानते हैं हम इसे, क्वार की उमस के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, क्वार का महीना हिंदी महीना है। ठीक है, जो हिं, हिंदी कैलेंडर होता है, हिंदू कैलेंडर होता है, उसके अनुसार एक माह होता है आपका क्वार माह, जो कि अक्टूबर के दौरान पड़ता है जब नवरात्रि पड़ती है। ऑलराइट, तो मानसून की वापसी, जैसे ही मानसून खत्म हो रहा है, लौट रहा है, उस दौरान साफ आसमान और तापमान में वृद्धि से चिन्हित होती है। जब आसमान साफ हो जाए, तापमान थोड़ा बढ़ने लगे, टेम्परेचर इंक्रीज होने लगे, तो क्या लगेगा कि हाँ मानसून लौटने वाला है, अब बारिश नहीं होगी। ठीक, जमीन अभी भी नम है, थोड़ी थोड़ी जमीन नम होती है, यानी कि आर्द्र होती है थोड़ी थोड़ी, क्योंकि पानी अभी अभी रुका हुआ है। उच्च तापमान और आर्द्रता की स्थिति के कारण मौसम काफी दमनकारी हो जाता है। टेम्परेचर बढ़ रहा है, जमीन थोड़ी सी नम है, आर्द्र है, गीली है यानी कि, ठीक है। तो जब पानी सॉरी जब तापमान बढ़ेगा और नमी रहेगी तो क्या होगा, उमस होगी। ठीक है, तो मौसम कैसा हो जाएगा, एकदम इरिटेटिंग मौसम हो जाएगा। ठीक है, तो मौसम काफी दमनकारी हो जाता है और इससे ही इससे ही इसी मौसम को क्या कहा जाता है, आमतौर पर अक्टूबर हीट के नाम से जाना जाता है, या इसे क्वार की उमस के नाम से भी जाना जाता है। ऑलराइट, क्लियर यहां तक की बात। चलिए अब देखें क्वेश्चन नंबर थर्टी है, क्या है कि कारण बताइए कि भारतीय उपमहाद्वीप में हवा की दिशा का मौसमी उलटफेर क्यों होता है। बताओ भाई, कारण पूछा है आपसे, कारण वाले सवाल भी बहुत आते हैं भाई। हाँ जी, और जब एनसीईआरटी सॉल्यूशंस मैंने आपको कराए थे उसमें भी मैंने आपको कई सारे कारण आ, करवाए थे। सवाल आपसे कुछ इसी तरीके के पूछे गए थे कि कारण बताइए ऐसा क्यों। तकरीबन ऐसे चार से पांच सवाल मैंने करवाए थे। अब फिर से एक और सवाल आता है आपके सामने, कारण बताइए कि भारतीय उपमहाद्वीप में हवा की दिशा का मौसमी उलटफेर क्यों होता है। चलिए देखा जाए तो जी तो आंसर है सर्दियों के दौरान उत्तर में एक उच्च दबाव का क्षेत्र होता है। उत्तर दिशा की हम बात करें, हिमालय पर्वत की तरफ की हम बात करें तो सर्दियों के दौरान उत्तर में एक उच्च दाब का क्षेत्र होता है और दक्षिण में क्या हो रहा है? दक्षिण में हो रहा है, दक्षिण में समुद्र के ऊपर कम दबाव का क्षेत्र होता है। उत्तर में उच्च दाब का क्षेत्र है और दक्षिण में कैसा है? कम दाब का या निम्न दाब का क्षेत्र है। इसीलिए हिमालय क्षेत्र से समुद्र की ओर ठंडी और शुष्क हवाएं चलती हैं। हवाएं कहां से कहां तक चलती हैं मैंने आपको बताया था, यानी कि निम्न दाब और उच्च दाब का अर्थ क्या है, एक बार फिर से ध्यान से सुनिएगा। ऊपर क्या है? उच्च दाब का क्षेत्र है, ठीक है, उत्तर में, ठीक, और नीचे क्या है? दक्षिण दिशा में क्या है? दक्षिण की तरफ क्या है? दक्षिण भारत की तरफ क्या है? निम्न दाब का क्षेत्र है, ठीक। अब हवाएं कहां से कहां तक चलती हैं? हवाएं हमेशा उच्च दाब से निम्न दाब की ओर चलती हैं, ठीक है, हवाएं उच्च दाब से निम्न दाब की ओर चलती हैं। तो अब यहां पर भी हवाएं कहां से कहां तक चल रही हैं? हिमालय क्षेत्र से समुद्र की ओर ठंडी और शुष्क हवाएं चल रही हैं, ठीक है, क्योंकि जहां निम्न दाब का क्षेत्र है वहां पर गर्म हवाएं रहेंगी। उच्च दाब के क्षेत्र में भाई हिमालय तो वैसे ही ठंडा क्षेत्र है, ठीक है, तो उच्च दाब से ठंडी हवाएं समुद्र की ओर आएंगी। दक्षिण में क्या है भाई? दक्षिण में क्या है? यहाँ चारों तरफ समुद्र ही समुद्र है। ऑलराइट, ठीक है। <clears throat> फिर देखें, गर्मियों के दौरान एक निम्न दाब का क्षेत्र आंतरिक भाग पर विकसित होता है। जब गर्मी का मौसम आता है, ये तो हो गई सर्दियों की बात। सर्दियों में क्या हो रहा है? सर्दियों के दौरान उत्तर में उच्च दाब का क्षेत्र और दक्षिण में निम्न दाब का क्षेत्र है, तो उत्तर से ठंडी हवाएं समुद्र की ओर आ रही हैं। क्लियर। अब बात करते हैं गर्मियों के मौसम की। तो गर्मियों के दौरान क्या हो रहा है? गर्मियों के दौरान एक निम्न दबाव का क्षेत्र आंतरिक भाग पर विकसित होता है और एशिया के साथ साथ उत्तर पश्चिमी भारत पर भी, ठीक है, पूरे एशिया के साथ साथ, और भारत भी कहाँ स्थित है? एशिया महाद्वीप में स्थित है, तो एशिया के साथ साथ उत्तर पश्चिमी भारत पर भी, ठीक है, किस भारत पर? उत्तर पश्चिमी भारत पर, इस भाग पर, ठीक है, उत्तर पश्चिमी भारत पर भी जो है इसका असर पड़ता है और गर्मियों के दौरान हवाओं की दिशा पूरी तरीके से उलट जाती है। ऑलराइट, अब सर्दियों के दौरान क्या हो रहा था? हवाएं ऊपर से नीचे आ रही थी, यानी कि उत्तर से उत्तर से ठंडी और शुष्क हवाएं समुद्र की ओर आ रही थी। और गर्मियों के दौरान क्या होगा? निम्न दाब का क्षेत्र आंतरिक भाग में बनेगा, तो यहां भी हमें हवाओं का उलटफेर दिखाई देगा। क्लियर? ये हो गए आपके <clears throat> तेरह क्वेश्चन। चौदहवां प्रश्न है, राजस्थान गुजरात के कुछ हिस्से, राजस्थान गुजरात के कुछ हिस्से और पश्चिमी घाट का निचला भाग सूखा प्रवण क्यों है? ठीक है, राजस्थान और गुजरात के कुछ हिस्से और पश्चिमी घाट का निचला भाग, सूखा प्रवण क्षेत्र क्यों है, यह पूछा गया है, यानी कि इस जगह पर सूखा क्यों रहता है, बारिश क्यों नहीं होती है। तो देखें, राजस्थान में अधिक वर्षा नहीं होती, हम सभी जानते हैं मरुस्थलीय भाग है, बारिश नहीं होती है। क्यों नहीं होती? क्योंकि वहां पर क्या है, यहाँ पर आपको क्या दिखाई देता है, अरावली पर्वत दिखाई देता है। यहाँ क्या दिखाई देता है आपको? अरावली पर्वत, ठीक। तो क्योंकि अरावली पर्वत श्रृंखला हवाओं की दिशा के समानांतर स्थित है, ठीक है, जो हवा की दिशा है, इस तरीके से हवा की दिशा है, उसी के समानांतर क्या स्थित है, अरावली पर्वत। तो अरावली पर्वत क्या करेगा, उन हवाओं को रोक लेगा, ठीक है, उन हवाओं को रोक लेगा जिससे वहां पर बारिश नहीं होगी। कहां पर? राजस्थान में बारिश नहीं होगी, ठीक, क्लियर। गुजरात में कम वर्षा होती है क्योंकि वहां कोई पहाड़ियां और पर्वत श्रृंखलाएं नहीं है कि जो पानी को वहीं पर रोककर वहां पर बारिश करा पाए, ठीक है। फिर पश्चिमी सॉरी हवाओं को रोककर वहां बारिश करा पाए। फिर पश्चिमी घाट के पवनवातीय भाग में कम वर्षा होती है। राजस्थान की बात पूछी थी वो कर ली, गुजरात की बात पूछी थी वो भी हो गई। अब बात अपन से पश्चिमी घाट की पूछी थी तो वो भी कर लेते हैं। तो पश्चिमी घाट के पवनवातीय भाग में कम वर्षा होती है, क्यों? क्योंकि जब हवा नीचे आती है तो गर्म हो जाती है, ठीक है, क्योंकि नीचे क्या है, दक्षिण में क्या है, निम्न दाब का क्षेत्र रहता है, ऊपर उच्च दाब का क्षेत्र रहता है। जहां निम्न दाब का क्षेत्र है वहां की हवा गर्म रहेगी, ठीक है। तो जैसे ही हवा नीचे आती है, दक्षिण की तरफ आती है, तो क्या होता है, हवा गर्म हो जाती है और इसके बढ़ते तापमान के कारण, किसके, हवा के बढ़ते तापमान के कारण हवा के सापेक्ष आर्द्रता कम हो जाती है। जब तापमान बढ़ गया तो नमी कहां से रहेगी, ठीक है, नमी कम हो जाएगी, आर्द्रता यानी कि नमी कम हो जाएगी और हवा संतृप्त अवस्था से असंतृप्त अवस्था में बदल जाती है, यानी कि हवा में नमी नहीं रहती है। संतृप्त हवा किसे कहा जाएगा? संतृप्त हवा उसे कहा जाएगा जब हवा में पर्याप्त नमी की मात्रा हो, लेकिन जब गर्म हवा आएगी तो क्षेत्र की नमी नहीं रहेगी, आर्द्रता कम हो जाएगी, तो जो हवा है वो संतृप्त हवा से असंतृप्त हवा में बदल जाएगी। असंतृप्त हवा यानी कि जिसमें नमी नहीं हो। ऑलराइट, तो बारिश नहीं होती है। तीनों जगह के तीन कारण हमने जान लिए कि राजस्थान, गुजरात और पश्चिमी घाट में बारिश कम क्यों होती है। ऑलराइट, या फिर सूखे से प्रभावित क्षेत्र क्यों होता है ये। चलिए, तो इस सीरीज के चौदह प्रश्न हो चुके हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, भारत में अधिकांश वर्षा कुछ महीनों में केंद्रित क्यों होती है? भारत में वर्षा कब से कब तक होती है? जून से लेकर मध्य सितंबर तक बारिश होती है। तो ये फिक्स महीने क्यों हैं कि इन्हीं महीनों में बारिश होगी? वही पूछा गया है आपसे कि भारत में अधिकांश वर्षा कुछ महीनों में केंद्रित क्यों होती है। तो चलिए जानते हैं इसको भी। देखें, तो भारत के अधिकांश हिस्सों में दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा होती है। कैसे होती है? भारत के अधिकांश हिस्सों में दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा होती है। हम सभी जानते हैं क्योंकि भारत में मानसून प्रवेश कहाँ से करता है? दक्षिण पश्चिम दिशा से करता है। ये है आपकी पश्चिम दिशा, ये है आपकी दक्षिण दिशा। ऑल राइट, और ये है आपकी दक्षिण पश्चिम दिशा। तो भारत में मानसून कहाँ से प्रवेश कर रहा है? दक्षिण पश्चिम दिशा से प्रवेश कर रहा है। ठीक है, तो भारत के अधिकांश हिस्सों में दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा होती है, जो भारत में जून से सितंबर के बीच ही बहती है, या जून से सितंबर के बीच ही पानी रहता है, बारिश होती है। फिर देखें, ठंड के मौसम के दौरान जब ठंड का मौसम लग जाता है, बारिश के बाद क्या आती है? वर्षा ऋतु के बाद शीत ऋतु आती है। तो ठंड के मौसम के दौरान केवल भारत के पूर्वी तट पर उत्तर पूर्वी व्यापारिक हवाओं से कुछ वर्षा होती है। जी हाँ, शीतकालीन वर्षा कहां पर? भारत के पूर्वी तट पर। पूर्वी तट पर भी कहां? तमिलनाडु में, हमने पढ़ा था चैप्टर में। ठीक है, तो शीत ऋतु के दौरान या ठंड के मौसम के दौरान केवल भारत के पूर्वी तट पर ही, ठीक है, पूर्वी तट पर, इस तट पर उत्तर पूर्वी, ठीक है, उत्तर पूर्वी व्यापारिक हवाओं से कुछ वर्षा होती है। ऑलराइट, और ऐसा इसीलिए है क्योंकि तमिलनाडु में उत्तर पूर्वी मानसून से बारिश होती है जो बंगाल की खाड़ी से गुजरकर वहां से नमी लेकर पहुंचती है। अब यहीं पर क्या है? यहीं पर बंगाल की खाड़ी है, ठीक है, और भारत में बारिश दो शाखाओं से होती है, एक तो होती है आपकी अरब सागर शाखा से और एक होती है आपकी बंगाल की खाड़ी शाखा से। तो भारत में मानसून अरब सागर शाखा से तो प्रवेश किया, लेकिन पूर्वी तट पर उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनों से, ये रही आपकी उत्तर दिशा और ये रही आपकी पूर्व दिशा, तो उत्तर पूर्व से जो व्यापारिक पवनें आया करती हैं उनसे बारिश होती है। ठीक है, और क्योंकि तमिलनाडु में उत्तर पूर्वी मानसून से बारिश होती है जो बंगाल की खाड़ी से गुजरकर यहाँ पर नमी पैदा करती है। ठीक है, हवाएं आई, यहाँ पर बंगाल की खाड़ी है, यहाँ से उनको मिल गई नमी और यहाँ पर पूर्वी तट पर उन्होंने करा दी बारिश। क्लियर बात? चलिए, तो इससे हमें समझ में आता है कि भारत में अधिकांश वर्षा कुछ महीनों में ही केंद्रित क्यों होती है। सारा का सारा काम किसका है, सारा का सारा खेल किसका है? हवाओं का है। हवाओं का रुख जिस तरफ का होगा उस तरफ बारिश होगी। ठीक है, वैसी जलवायु होगी, वैसा मौसम होगा। <coughs> सोलहवां प्रश्न है, भारत में जलवायु संबंधित मौसम अवस्थाएं किन वायुमंडलीय अवस्थाओं से संचालित होती हैं? भारत में जितनी भी जलवायु संबंधित मौसमी अवस्थाएं हैं, ठीक है, किन वायुमंडलीय अवस्थाओं से संचालित होती हैं? देखें, तो भारत में जलवायु संबंधी मौसम अवस्थाएं निम्नलिखित वायुमंडलीय अवस्थाओं से संचालित होती हैं, यानी कि भारत में मौसम परिवर्तन होने के कारण क्या-क्या हैं, ठीक है, वो कौन सी बातें हैं जिनके कारण वायुमंडलीय अवस्थाएं संचालित होती हैं, वायुमंडल की अवस्था परिवर्तित होती रहती है। तो पहली बात तो है वायु दाब और धरातलीय पवनें। वायु दाब में क्या क्या आ जाएगा? उच्च वायु दाब, निम्न वायु दाब। अब पवनें हमेशा उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर चला करती हैं, तो <clears throat> जिस समय जहां पर उच्च वायु दाब होगा वहां से पवनें निम्न वायु दाब की ओर चला करेंगी, तो उस हिसाब से मौसम परिवर्तन होगा, ठीक है। फिर ऊपरी वायु परिसंचरण के द्वारा भी क्या होता है, वायुमंडलीय अवस्थाएं संचालित होती हैं। उसके बाद पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ एवं उष्णकटिबंधीय चक्रवात, इसके द्वारा भी मौसम संबंधी अवस्थाएं परिवर्तित होती हैं, जिससे भारत में चक्रवात आते हैं। और अधिकांश भारत में चक्रवात कहाँ आते हैं? पूर्वी तट पर आते हैं, जिससे घनघोर बारिश होती है, आंधी आती है, तूफान आता है। ऑलराइट, चलिए अब है भाई दीर्घ उत्तरीय सवाल है, क्वेश्चन नंबर 17 है, प्रश्न क्रमांक 17 है। क्या पूछा गया है कि भारत जलवायु सामान्य प्रतिरूप में एक रूपता होते हुए भी, भारत की जलवायु में एक रूपता होते हुए भी देश की जलवायु अवस्था में प्रादेशिक भिन्नताएं हैं, स्पष्ट कीजिए। जलवायु में तो एक रूपता है, कहा जाता है कि भारत की जलवायु मानसूनी जलवायु है। ओवरऑल जब हम भारत की बात करते हैं कि भारत की जलवायु कैसी है, तो कहा जाता है कि भारत की जलवायु मानसूनी है, यानी कि एक रूपता है। लेकिन, लेकिन देश की जलवायु अवस्था में प्रादेशिक भिन्नताएं क्यों हैं? अलग-अलग जगह, अलग-अलग प्रदेश में अलग-अलग प्रकार की जलवायु क्यों पाई जाती है, वो स्पष्ट करना है। क्वेश्चन समझ में आ गया? क्वेश्चन की क्या डिमांड है? बढ़ा जाए आंसर की तरफ। क्या कहते हो? कोई बात अगर अभी तक समझ में ना आई हो तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, हर एक सवाल का जवाब दिया जाएगा। ऑलराइट, चलिए तो देखें भाई साहब, <coughs> भारत जलवायु सामान्य प्रतिरूप में एक रूपता होते हुए भी देश की जलवायु अवस्था में प्रादेशिक भिन्नताएं हैं। हम जानते हैं कि भारत की जलवायु मानसूनी है, तब भी तब भी अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग जलवायु भिन्नताएं क्यों पाई जाती हैं? तो देखें भाई, गर्मियों से शुरुआत करते हैं। गर्मियों में राजस्थान के मरुस्थल में कुछ स्थानों का तापमान 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। राजस्थान की बात कर रहे हैं, गर्मियों के दिनों की बात कर रहे हैं। राजस्थान वो क्षेत्र जहां पर सबसे ज्यादा गर्मी होती है, ठीक है। तो राजस्थान के मरुस्थल में कुछ स्थानों का तापमान कितना पहुंच जाता है? 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। जबकि जम्मू कश्मीर के पहलगाम में, सुनिएगा ध्यान से, जम्मू कश्मीर के पहलगाम में लगभग 20 डिग्री सेल्सियस रहता है। कितना रहता है? 20 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान रहता है। उन्हीं दिनों में गर्मियों में राजस्थान में 50 डिग्री सेल्सियस है तो जम्मू कश्मीर के पहलगाम में कितना है? 20 डिग्री सेल्सियस है। सर्दी की रात में जम्मू कश्मीर में द्रास का तापमान माइनस फोर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है। कितना हो जाता है? जम्मू कश्मीर के द्रास का तापमान माइनस फोर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है, जबकि तिरुवनंतपुरम में यह 20 डिग्री सेल्सियस हो सकता है। अलग-अलग जगह का प्रभाव है कि अलग-अलग जगह तापमान अलग-अलग हमें दिखाई दे रहा है एक ही मौसम में। ठीक, उसके बाद देखें हिमालय की बात करें तो हिमालय में वर्षण अधिकतर हिम के रूप में होता है तथा देश के अन्य शेष भाग में यह वर्षा के रूप में हो सकता है। हिमालय में बर्फबारी होती है, ठीक है, यानी कि जैसे हमारे यहाँ बारिश होती है, पानी की बारिश होती है, ठीक है, लिक्विड फॉर्म में हमारे यहाँ बारिश होती है, वहां पर किस फॉर्म में होती है? ठोस में, पानी के ठोस रूप में, सॉलिड फॉर्म में बारिश होती है, यानी कि बर्फबारी होती है, हिम वर्षा होती है हिमालय क्षेत्र में, ठीक है। तो वर्षा वहां पर बर्फ के रूप में हो रही है, हमारे यहाँ पानी के रूप में हो रही है, ठीक। फिर तटीय क्षेत्रों के तापमान में अंतर कम होता है। जो भारत के तटीय क्षेत्र हैं, ठीक है, चाहे हम बात करें पश्चिमी तटीय क्षेत्र की, ठीक है, चाहे हम बात करें पूर्वी तटीय क्षेत्र की, ठीक है, पश्चिमी तट और पूर्वी तट की बात यहां पर हो रही है, तो तटीय क्षेत्रों के तापमान में अंतर कम होता है। देश के आंतरिक भागों में मौसमी या ऋतुनिष्ठ अंतर अधिक होता है। जो तटीय क्षेत्र हैं, ठीक है, ये वाले जो क्षेत्र हैं, यहाँ पर कम अंतर होता है टेम्परेचर में, ठीक है, लेकिन जो आंतरिक भाग हैं, देश के जो आंतरिक भाग हैं, यहाँ पर अंतर आपको अधिक दिखाई देगा, क्योंकि जो तटीय क्षेत्र हैं वहां पर एक सी जलवायु पाई जाती है। कैसी जलवायु पाई जाती है? सम जलवायु, ना तो ज्यादा गर्मी होती है ना ज्यादा ठंड होती है, हमेशा एक सा मौसम अधिकतर बना रहता है। ऑलराइट, चलिए, तो किस तरीके से भारत में, भारत की जलवायु में प्रादेशिक भिन्नता पाई जाती है, वो सारी चीजें हमने जान ली। चलिए अब है क्वेश्चन नंबर 18 है, भारत की जलवायु को मानसूनी जलवायु क्यों कहा जाता है? क्या पूछा गया है? भारत की जलवायु को मानसूनी जलवायु क्यों कहा जाता है? ऑलराइट, चलिए तो चलते हैं, जान लेते हैं।
भारत की जलवायु को मानसूनी जलवायु कहने के निम्नलिखित कारण है। पहली बात है कि भारत उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में स्थित है, ठीक है। फिर भारत का उत्तर की ओर आधा भाग, भारत का उत्तर की ओर आधा भाग उपोष्ण क्षेत्र में पड़ता है। किसमें? उपोष्ण क्षेत्र में। अब उपोष्ण क्षेत्र क्या कहलाता है भाई? उपोष्ण क्षेत्र क्या कहलाता है? उपोष्ण कहलाता है ना ज्यादा, मतलब यहाँ पर सर्द गर्म जैसा माहौल रहता है। उष्ण का मतलब तो होता है भाई गर्म, ठीक है, और उपोष्ण का मतलब क्या होता है? वहां पर सर्द और गर्म दोनों प्रकार की जलवायु पाई जाती है, ठीक है, ऑलराइट। और यहाँ उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें बहती हैं। कहां पर? उत्तर की ओर। उत्तर की ओर कैसी पवनें बहेंगी? उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें बहेंगी, ऑलराइट। और यहाँ दाब और सतही पवनें पश्चिमी विक्षोभ और उष्ण कटिबंधीय चक्रवात की दशाएं भी हमें यहाँ पर दिखाई देती हैं। उसके बाद यहाँ एल नीनो दक्षिणी दोलन की घटना भी सक्रिय रहती है, ठीक है, भारत में। इसीलिए भारत की जलवायु को मानसूनी जलवायु कहा जाता है, यानी कि सारी परिस्थितियां मानसून को लाने में सहायक होती हैं। तो 18 सवाल हो चुके हैं। अब है 19वां सवाल, जेट धाराएं क्या हैं? हाँ जी, तो जेट धाराएं तो सभी को पता है कि कहां पर चलती हैं। जल्दी से कमेंट करके बता दो कि जेट धाराएं कहां चला करती हैं, जल्दी से कमेंट आना चाहिए। जेट धाराएं, तो जेट धाराएं क्षोभमंडल में चला करती हैं, हम सभी जानते हैं। वायुमंडल 5 परतों में बटा हुआ है, तो सबसे निचली परत होती है क्षोभमंडल की, ठीक है, क्षोभमंडल में ये चला करती हैं जेट धाराएं। तो क्षोभमंडल में 12,000 मीटर, 12,000 मीटर यानी कि 12 किलोमीटर, ठीक है, तो ये क्षोभमंडल में 12,000 मीटर की ऊंचाई पर प्रवाहित पवनें हैं, ठीक है। और वस्तुतः ये अत्यधिक ऊंचाई पर बहने वाली पश्चिमी जेट पवनें हैं। जी हाँ, 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर बहती हैं। और अब इनके वेग की बात करें तो गर्मी के दिनों में या ग्रीष्म ऋतु में इनका वेग लगभग 110 किलोमीटर प्रति घंटा होता है। कितना होता है? गर्मी के दिनों में इनका वेग लगभग 110 किलोमीटर प्रति घंटा और शीत ऋतु में शीत ऋतु में इनका वेग एक सौ चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा होता है, ठीक है। अब कहाँ चलती हैं ये? तो ये मध्य अक्षांश तथा उपोष्ण क्षेत्र के ऊपर चलती रहती हैं और ये धाराएं 27 से 30 डिग्री, 27 डिग्री से 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश में बहा करती हैं। तो ये बात हुई जेट धाराओं की। और अगली बात है कि ये पश्चिमी विक्षोभ को उत्पन्न करती हैं। जी हाँ, आपसे सवाल पूछा जाए कि कौन सी धाराएं पश्चिमी विक्षोभ को उत्पन्न करती हैं, तो आपको बता देना है कि जेट धाराएं पश्चिमी विक्षोभ को उत्पन्न करती हैं। और ऐसे विक्षोभ भारत के उत्तर और उत्तरी पश्चिमी भागों में बनते हैं। ऐसे विक्षोभ कहाँ बनते हैं? भारत के उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में बनते हैं। इन्हें उपोष्ण जेट धाराएं कहा जाता है।
क्लियर? तो 19 सवाल हो चुके हैं और आज का आखिरी सवाल है, 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज का आखिरी सवाल है, किसी क्षेत्र की जलवायु को नियंत्रण करने वाले कारकों के नाम बताओ। भैया डिटेल में बताना है, ठीक है। अति लघुत्तरीय लघुत्तरीय प्रश्न नहीं है, दीर्घोत्तरीय है तो जितने भी कारक हैं, तत्व हैं, एलिमेंट हैं जो कि किसी क्षेत्र की जलवायु को नियंत्रण करने में सहायक होते हैं, उनको डिटेल में बताना है। चलिए तो देखें जलवायु को नियंत्रण करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। पहला है अक्षांश। क्या है? अक्षांश, ठीक है। अक्षांश क्या होता है? पृथ्वी का जो ग्लोब है, ग्लोब पर जो क्षैतिज रेखाएं होती हैं, आड़ी रेखाएं होती हैं, उनको क्या कहा जाता है? अक्षांश रेखा कहा जाता है, ठीक है। तो पृथ्वी की गोलाई के कारण पृथ्वी कैसी है? पृथ्वी एकदम गोल है, ठीक है। और पृथ्वी पर कुछ इस तरीके से आपको अक्षांश रेखाएं खिंची हुई दिखाई देंगी। ऑलराइट, ठीक है। तो पृथ्वी की गोलाई के कारण पृथ्वी पर पड़ने वाली सौर ऊर्जा की मात्रा, ठीक है, यहां पर हम एक सूरज बना लेते हैं, ये बन गया अपना सूरज, ठीक है। तो अब सूर्य क्या है? पृथ्वी गोल है, तो हर जगह इसकी किरणें एक सी तो नहीं पड़ेंगी, ठीक है। कहीं पर तो सीधी पड़ेंगी एकदम, लेकिन कहीं पर भाई इस तरीके से तिरछी पड़ेंगी और कहीं पर भाई सूरज की किरणें पहुंच नहीं पाएंगी, ठीक है। तो अक्षांश क्या है कि पृथ्वी की गोलाई के कारण पृथ्वी पर पड़ने वाली सौर ऊर्जा की मात्रा अक्षांशों के अनुसार अलग-अलग होती है। जैसे जैसे अक्षांश परिवर्तित होते जाएंगे वहां पर सीधी पड़ती जाएंगी। जैसे हम बात करें ये भूमध्य रेखा की, तो भूमध्य रेखा पर तो एकदम सीधी पड़ती हैं किरणें, ठीक। <coughs> तो तापमान विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर घटता जाता है, किसके कारण? अक्षांश के कारण। जैसे ये विषुवत वृत्त है, ठीक है। अब जैसे जैसे हम ऊपर की ओर बढ़ते जाएंगे या नीचे की ओर आते जाएंगे, ये रहा आपका उत्तरी ध्रुव और ये रहा आपका दक्षिणी ध्रुव, तो यहाँ क्या रहेगा? यहाँ तापमान घटता जाएगा, चाहे हम विषुवत रेखा से ऊपर की तरफ आए चाहे नीचे की तरफ आए। तो यानी कि अक्षांश का प्रभाव तापमान पर सीधा पड़ रहा है। फिर तुंगता का मतलब क्या होता है? तुंगता का मतलब होता है ऊंचाई। तो देखें, जब कोई व्यक्ति पृथ्वी की सतह से ऊंचाई की ओर जाता है, ठीक है, जब हम नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं, ठीक है, ऊपर की तरफ जाते हैं तो क्या होता है? वायुमंडल की सघनता कम होती जाती है और तापमान घटता जाता है। यानी कि ऊंचाई के साथ क्या होता है? आपका टेम्परेचर कम होता जाता है और इसलिए पहाड़ियां गर्मी के मौसम में भी ठंडी होती हैं, ठीक है। जब आप कभी हिल स्टेशन पर जाते हो, जैसे आप पचमढ़ी जाते हो या पहाड़ों में घूमने के लिए जाते हो, तो वो ऊंचाई पर स्थित है, ठीक है, तो गर्मी में भी वो स्थान ठंडे होते हैं। क्यों? क्योंकि ऊंचाई के साथ साथ टेम्परेचर डिक्रीज होता है, कम होता है।
अब देखें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में ही तीसरा पॉइंट है कि वायु दाब एवं पवन तंत्र किस तरीके से जलवायु को नियंत्रित करता है। तो देखिए किसी भी क्षेत्र का वायु दाब एवं पवन तंत्र उस स्थान के अक्षांश तथा ऊंचाई पर निर्भर करता है। किस पर? अक्षांश तथा ऊंचाई पर निर्भर करती है और इस प्रकार यह तापमान एवं वर्षा के वितरण को प्रभावित करता है। किसको प्रभावित करता है? तापमान को प्रभावित करता है और वर्षा के वितरण को प्रभावित करता है कि अलग-अलग जगह वर्षा का वितरण अलग-अलग होगा, अलग-अलग जगह बारिश अलग-अलग होगी, यानी कि समान मात्रा में नहीं होगी। फिर है चौथा, समुद्र से दूरी। देखो भाई, समुद्र का जलवायु पर समकारी प्रभाव पड़ता है, यानी कि जैसे हम बात करें भारत की बात करें तो भारत का जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र है, यहाँ पर है अरब सागर, यहाँ पर है आपकी बंगाल की खाड़ी, ठीक, और नीचे क्या है? नीचे है आपका हिंद महासागर। यानी कि प्रायद्वीपीय भारत में तीनों तरफ से जो है किससे घिरा है? समुद्र से घिरा है। अब जो इलाका समुद्र के पास है वहां की जलवायु कैसी रहेगी? समजलवायु रहेगी। <coughs> सम जलवायु का मतलब क्या होता है? ना तो ज्यादा ठंडी ना तो ज्यादा गर्म, ठीक है। तो समुद्र का जलवायु पर समकारी प्रभाव पड़ता है, एक सा प्रभाव पड़ता है। और जैसे जैसे समुद्र से दूरी बढ़ती जाती है यह प्रभाव कम होता जाता है। यानी कि ये जो इलाके हैं यहाँ पर तो जलवायु सम रहेगी, लेकिन अब जो बीच के इलाके हैं तो वो समुद्र से दूर होते जा रहे हैं और जैसे जैसे ये दूरी समुद्र से बढ़ती जाएगी, ठीक है, तो इन सब इलाकों में क्या होगा? इन सब इलाकों में यह प्रभाव कम हो जाता है और लोग विषम मौसमी अवस्थाओं को महसूस करते हैं। यानी कि इन क्षेत्रों में जलवायु एक सी नहीं रहेगी, ठंड के समय ज्यादा ठंड होगी, गर्मी के समय ज्यादा गर्मी होगी, यानी कि सारी मौसमी परिस्थितियां इस क्षेत्र में पाई जाएंगी। फिर है महासागरीय धाराएं। क्या है महासागरीय धाराएं? तो महासागरीय धाराएं समुद्र से तट की ओर चलने वाली हवाएं, ठीक है। महासागरीय धाराओं की बात हो रही तो समुद्र से तट की ओर जो हवा चल रही है, ये है भैया आपका समुद्र और ये है तट, तो समुद्र से तट की ओर जो हवाएं चल रही हैं, ठीक है, तो हवाओं के साथ तटीय क्षेत्रों की जलवायु को प्रभावित करती हैं, ठीक है। अब जैसे कि हम बात करें तो महासागरीय जलधाराएं दो प्रकार की होती हैं। एक होती है आपकी ठंडी जलधारा, ठंडी महासागरीय जलधारा, और एक होती है आपकी गर्म महासागरीय जलधारा। तो उदाहरण के तौर पर हम समझें कि कोई भी तटीय क्षेत्र जहां गर्म या ठंडी जलधारा बहती है और वायु की दिशा समुद्र से तट की ओर हो, तब वह तट गर्म या ठंडा हो जाएगा। अब जैसे समुद्र से इस तट की ओर गर्म जलधारा बह रही है तो ये जो तटीय इलाका है वह तट कैसा हो जाएगा? गर्म हो जाएगा। और अगर गर्म की जगह ठंडी महासागरीय जलधारा समुद्र से तट की ओर जा रही हो तो तट कैसा हो जाएगा? ठंडा हो जाएगा। ऑलराइट, चलिए अब है आखिरी इसका तत्व है जलवायु को प्रभावित करने वाला उच्चावच लक्षण। उच्चावच यानी कि ऊंचे पर्वत की हम बात करें तो ऊंचे पर्वत ठंडी अथवा गर्म वायु को अवरोधित करते हैं। जैसे कि उत्तर में क्या है, हिमालय पर्वत है, ठीक है। अब यहां से ठंडी या गर्म हवा आएगी तो ये पर्वत क्या करेंगे, उस हवा को वहीं पर रोक लेंगे, ठीक है, अवरोधित करते हैं यानी कि अंदर पहुंचने से रोकते हैं। यदि उनकी ऊंचाई इतनी हो कि वे वर्षा लाने वाली वायु के रास्तों को रोकने में सक्षम हो तो ये उस क्षेत्र में वर्षा का कारण भी बन सकते हैं। अगर पहाड़ों की ऊंचाई, पर्वतों की ऊंचाई इतनी ज्यादा हो कि वो उस क्षेत्र में बारिश लाने वाली हवाओं को रोकें तो उस क्षेत्र में बारिश भी हो जाएगी, ठीक है। और पर्वतों के पवना विमुख ढाल सूखे रहते हैं। अब इस तरफ ये बारिश वाली हवाएं आ रही हैं तो पर्वतों ने इन हवाओं को रोका और यहाँ पर बारिश करा ली, लेकिन इस तरफ के जो क्षेत्र हैं, पर्वतों के जो इस तरफ के क्षेत्र हैं वो पवना विमुख है, यानी कि पवन हवा वहां तक नहीं पहुंच पा रही है, तो ये क्षेत्र कैसे रह जाएंगे? ये क्षेत्र जो है सूखे रह जाएंगे। क्लियर। और जहां हवा है उस ओर हवा है, वहीं उनने हवा को रोका और बारिश वहां हो जाएगी। ऑलराइट, क्लियर हो गई बात कि कैसे अलग-अलग तत्व भारत की जलवायु को प्रभावित करने में सहायक होते हैं। तो आज हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पर 20 सवाल करे हैं। उम्मीद है कि सारे सवाल आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और अगर अभी भी कोई भी डाउट है, कोई समस्या है, तो फटाफट से आपको कमेंट में अपना सवाल लिख देना है, हर एक सवाल का जवाब आपका दिया जाएगा। ऑलराइट, क्लियर है बात? तो अभी तक चैप्टर को कितना पढ़ लिया, कई सारे पार्ट्स में पढ़ लिया है। NCERT solutions, multiple choice question, most important question, इतनी सारी चीजें हमने जान ली हैं। अब बचा क्या है, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन यानी कि वन शॉट रिवीजन, वो भी आपको बहुत जल्दी करा दिया जाएगा। चलिए, तो आज के सेशन में बस इतना ही। अगर आप हमारे डेली के लाइव लेसन और रिकॉर्डेड लेसन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध है Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट, एप्लीकेशन पर। Magnet Brains इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है।
आप वहां से अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। cbse board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इतने सारे बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर NCERT का पैटर्न फॉलो किया जाता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको NCERT से। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास उपलब्ध हैं, वैदिक maths, crash course, spoken English और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध करवाए जाते हैं। Magnet Brains यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.